बीजापुर में ईद Milad का जुलूस Nafrat बांटने वालों पर और हुजूर की शान में गुस्ताखी करने वालों के Muh Par Tamache से कम नहीं था। ये जुलूस गंगा जमुना की तहजीब की लहरों की तरह समंदर दिखाई दे रहा था। हर धर्म के मजहबी रहनुमाओं के साथ सैयद मौलाना तनवीर पीरा हाशमी के नेतृत्व में ये जुलूस निकाला गया, जिसमें अमन और भाईचारे का पैगाम दिया गया। इस जुलूस में मौजूद परम पूज्य श्री मनोरंजन पर्ण स्वरूपी मौली गुम्मैया स्वामी जी ने कहा, एक बकरी को जब प्यास लगती है और वो पानी पीने के लिए एक झील के पास आती है, वो अपने पैर पानी के बाहर रखकर पानी पीती है और वापस चली जाती है। फिर गाय आती है, वो अपने कदम पानी के बिल्कुल किनारे रखकर पानी पीती है और वापस चले जाती है। फिर भैंस पानी पीने आती है और वो पानी पीते पीते पानी के अंदर ही चली जाती है और उस पानी में लिड़ने लगती है ताकि उस पानी को दूसरे जानवर ना पिए, इसीलिए पानी को पूरा गंदा करके चली जाती है। इन जानवरों की तरह इस दुनिया में कुछ इंसान आए हैं तो उसमें कुछ महात्मा आए हैं और कुछ इस भैंस की तरह के इंसान भी आए हैं जो साफ पानी को भी खराब करने में लगे हैं ताकि वो पानी को कोई ना पी सके। स्वामी जी ने इस कहानी में साफ साफ बता दिया कि समाज में अच्छा करोगे तो अच्छे ही कहलाओगे, बुरा करोगे तो बुरे ही कहलाओगे। बुरा करके भले ही तुम अपने आप को कितना भी अच्छा करने की कोशिश क्यों ना कर लो, आप बुरे ही रहोगे। जो इंसान समाज को बांटने का काम करता है, जो इंसान Nafrat की आग लगाता है, हिंदू मुस्लिम की गंदी सियासत का खेल खेलता है, वो दरअसल भैंस से भी गैर गुजरा है। और ऐसे भैंस हमारे राज्य में बीजापुर में कितने हैं, कौन है, आप सभी जानते हैं। मैं समझता हूं, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। और इसी तरह अमन का संदेश दिया मनगोड़ी के श्री ऋषिनंद स्वामी जी ने कहा, इस दुनिया में अमन की जरूरत है। अगर हमें अमन चाहिए तो हमें दुनिया को जीतना होगा, अगर जीतना है तो उसे प्यार से जीतना होगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और बसवन्ना के बताए हुए रास्तों पर हमें चलना होगा, तभी हम अमन से जी सकते हैं का संदेश दिया स्वामी जी ने। और ममदापुर स्वामी जी ने कहा, हम सब इंसान हैं और भारतीय हैं, क्यों धर्म के जरिए तोला जाता है? सबको इंसानियत की नज़र से देखें, सबका खून एक ही है, इन्हें अलग तरीके से देखा नहीं जाना चाहिए। जब खून की जरूरत पड़ती है तो क्या पूछा जाता है ये खून किसका है, कहा स्वामी जी ने। सभी स्वामी जी तो प्यार का संदेश दे रहे हैं और शहर में कुछ नफरती कीड़े नफरत का संदेश देते हैं ताकि शहर के अमन को खराब किया जाए। अब आप सोचिए, क्या आपके लिए अपने धर्म गुरुओं से भी बढ़कर क्या नौटंकी नेता अहम हैं जो हमेशा नफरत की बात करते हैं, पार्टियों के चिन्ह की तरह अपना भी रूप बदलते हैं अपने फायदे के लिए? क्या ऐसे नेताओं की आपको जरूरत है जो कभी इंसानियत का संदेश नहीं देते? क्या वो आपका नेता हो सकता है? याद रखिए, नफरत से किसी का फायदा ना हुआ है ना होगा। जो भी किसी भी धर्म का नेता क्यों ना हो, अगर वो नफरत की बात करता है तो समझ लेना ये नौजवानों की जिंदगी बर्बाद कर देगा। समाज में नफरत का जहर डालकर। और भक्त बनना है तो बनो अपने धार्मिक गुरुओं के, ना के अपनी कुर्सी के लिए गंदी सियासत खेलकर वोट हासिल करने वाले ढोंगी रंग बदलते नेताओं के, जो अपने मतलब के लिए राजनीति करते हैं, जनता के भलाई के लिए नहीं। इस जुलूस में तनवीर पीरा हाशमी ने हुजूर की शान में गुस्ताखी करने वाले जालिमों से कहा कि हुजूर की शान में गुस्ताखी करने से हुजूर की इज्जत कम होने वाली नहीं है, इसलिए कि हुजूर को इज्जत जमीन पर रहने वालों ने नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने अता फरमाई है। और आगे इन्होंने इस तरह के जालिम जो नफरत का बाजार लगाकर माहौल को खराब करने की कोशिशें करते हैं हेट स्पीच के जरिए, चाहे वो किसी भी मजहब के क्यों ना हो, जो नफरती भाषण दे रहे हैं, ऐसे लोगों पर हेट क्राइम का कानून बनाना चाहिए, जिसके लिए कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धरामैया से तनवीर पीरा हाशमी के नेतृत्व में All India Muslim Personal Law Board के जिम्मेदारों ने भी मुलाकात की है ताकि जल्द से जल्द कर्नाटक सरकार हेट क्राइम पर एक सख्त से सख्त कानून बनाए। याद रखिए, कोई धर्म किसी धर्म का अपमान करना नहीं सिखाता और ना ही नफरत फैलाना। जो भी नफरत फैलाकर देश के माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, इन पर तो सख्त से सख्त कानून बनाना ही चाहिए ताकि देश में अमन बना रहे और हमारा देश तरक्की के और बढ़े, ना कि इन नफरती कीड़ों की वजह से जलता रहे। समझ में आए तो इस News को इन नफरती नेताओं के अनभक्तों तक भी पहुंचाओ ताकि उनकी आंख खुल सके। तो देखते रहिए आपका अपना B News Nation, Haq Ki Awaz. मैं हूं शकील अहमद बागमारे।